आगई कहानी ट्रेन ये ट्रेन रोज रुखती है नए स्टेशन पर मिलाती है आपको एक नई कहानी और कई नई किरदारों से तो सबसवार हमारी आज की कहानी है प्लूटो पत्रिका से आख खुली तो सपना गिर गया इसे लिखा है शशी सब लोग ने तुमने मुझे सुबा उठाया क्यों नहीं अम्मा? चिया बोली मैं उठाने आई थी पर तुम सपना देख रही थी तुमको कैसे पता चला कि मैं सपना देख रही हूँ? तुम्हारी आखों से पर मेरी आखे तो बंद थी हाँ पर बंद आखों के नीचे तुम्हारी आख के काले गोले तेजी से हिल रहे थे क्या तुमने मेरा सपना भी देखा? हाँ क्या था? बताओ तुम और मैं मचली बनकर समुद्र में तैर रहे थे फिर तैरते तैरते वहां पहुँचे जहां समुद्र आस्मान से मिलता है फिर फिर हम उचक कर आस्मान पर चड़ गए और आस्मान में उड़ने लगे फिर उड़ते उड़ते हम ठक गए और एक बादल पर बैट गए हवाई तेज चल रही थी तो हमने एक बादल को कसकर पकड़ लिया बादल बोला छोड़ तो मुझे गुदगुदी होती है फिर फिर तुमने कहा हवाई तेज हैं हमको उड़ा ले जाएंगी तो बादल ने हवा के कान में कुछ कहा हवा धीरे बहने लगी और तुमको नींद आ गई आगे क्या हुआ मैं बताती हूँ चिया बोली फिर मैंने सपना देखा कि मुझे स्कूल जल्दी जाना था रात को मैंने अम्मा से कहा था कि मुझे जल्दी जगा देना और सो गई पर रात में मैंने करवट ली और अम्मा के सपने में गिर गई फिर अम्मा बोली फिर मुझे सोने तो दो तब बताऊंगी ये कहकर चिया दोबारा सोने चली गई बढ़ है अम्मा